के बहुत ही सिंपल एंड एजी रेस्पी है कस्टड केक बनाने के लिए फर्स हमें कस्टड बनाना होगा कस्टड बनाने के लिए पहले में लोंगी एक कप मिल्क उसमें मैं 3 डेबल स्पोन कस्टड पाउडर एड करूंगी मैंने वनीला फ्रीवड कस्टड पाउडर लिया है आप जो अवीलिबल है आपके पास या मार्केट में वो ले सकते हैं हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है ताकि उसमें कोई लंस ना रहे अब मैं बेकिंग ट्रे को वेजेटाबल ओल से ग्रीस करूंगी यू कि इवन उस बाटर एंड प्रेस बाटर पेपर अगर आपके पास बाटर पेपर नहीं है तो आप बेकिंग टिन को मैदे से दस्ट कर देना इवन दाट वोक्स अब हमारी कस्टड में बॉल अना शुरी हुआ है और इस इस पर्फेक्ट इंसिस्टेंसी जब इस कंसिस्टेंसी में कस्टड पक चाहे तब आप फ्लेम ओफ कर देना और इसी कूल होने के लिए रख देना अब हम अमारे केक का ड्राइ इंग्रीडियन प्रिपेर करने जा रहे हैं ड्राइ इंग्रीडियन के लिए मैं एक स्टेनर लोंगी उसमें मैं अराउंड वन कप मैदा यानि ओल पॉपस फ्लावर डालोंगी उसमें मैं अराउंड वन टीस्पून बेकिंग पावडर और अपिंच अफ बेकिंग सोडा आद करूँ और में अचे सही स्ट्रें करना हैं और दो एक स्किप इस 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 त्रिप इस एफ इस एंपोर्त ने था। पर मैं रेट इंग्रेटियन्स और रिट्री एंग्स हाफ कप ऑई अफ कप शुगर और वनीला एसेंट As I don't have electric whisker, I'll prepare my wet ingredients in a mixer blender. Add each ingredient at a time and blend it for around 30 to 40 seconds. This is a very amazing technique if you don't have electric whisker. This is the same outcome. I have tried it many times and it works out good. Meanwhile, I preheat the oven at 180 degree Celsius for 10 minutes. Now I'll add this wet ingredient which I have made in a mixer blender to the flour mixture. We have to whisk it properly and make sure that it doesn't have any lumps in the flour mixture. Whisk this mixture in one direction. जब यह अच्छे से मिक्स हो जाए इसने मैं आड़ करूंगी कस्टर्ड जो मैंने थंडे होने के लिए रख लिया था हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है एंटिर बिकम्स स्मूथ कंसिस्पिंसी और इसमें कोई लंब्स ना रहे तब तक इसे हमें अच्छे से मिक्स करते रहना होगा जब यह अच्छे से मिक्स हो जाए इसे मैं अब बेकिंग पिल में डालूंगी हमें इसे अब फाइफ तो सिक्स ताइम्स ऐसे ट्रैप करना है अगर कोई एर बबल हो तो निकल जाएगा मैं अब केक को अवन में बेक करेंगी एद्ट 250 degree Celsius एफ तो 25 मिनट्स अगर आपके पास अवन महीं है तो आप इसे प्रेशे पूपर में भी कूप कर सकते हैं एद्ट मेडियम फ्लेम फर बाउट 40-45 मिनट अब तो इस अलमोस 25 मिनट और मेरा इक हो गया है मैंने उसे नाइफ से चेट किया था और जाएफ निकालेंगी और उसे कूल होने के लिए रख देंगी जब केक कूल हो गया था तब मैंने उसे देमोल किया था और इस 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 ब्लाइब तर बहुत ही पॉंजी एंचे से बेग हुआ है और बहुत ही इसटी बना था कि आला ब Charge मेज कि आला बहुत है और झाला तरा निस इस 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 विलोग त्राय यह रूम मैंने पेले उन्हआ बेर उन्हीर करता बटू झाल